SSC Steno 2022 में कई कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो अभी ये डिफ्रेंशिएट नहीं कर पा रहे हैं कि अभी भी मुझे किस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट के लिए जाना चाहिए, क्योंकि कई स्टूडेंट्स के उनमें कई सारी शंकाएँ होती हैं। उनको ये लगता है कि सी बी टी ज़्यादा अच्छा है, किसी को लगता है सी बी आई सी अच्छा है, किसी को लगता है डी ओ पी टी अच्छा है, किसी को लगता है एम ई ए अच्छा है, किसी को कैग अच्छा लगता है, किसी को क्या अच्छा लगता है। बहुत सी नाना प्रकार की चीज़ें जो है वो कहीं ना कहीं आपके माइंड में चला करती हैं, घूमा करती हैं, यार किस डिपार्टमेंट में जाएँ, क्या करें, किस तरीके से हम अपनी प्रिपरेशन करें। लेकिन मैं एक ही चीज़ सबसे पहले आप सभी से कहना चाहूँगा, हर व्यक्ति के लिए सबसे इम्पोर्टेंट है कि उसकी पोस्टिंग अपने घर के नज़दीक होनी चाहिए। सबसे पहला क्राइटेरिया जो है वो आप सभी के पास ये अपने दिमाग में होना ही होना चाहिए। अभी प्रेफरेंस वगैरह भर चुके हैं और इसके बाद आपका जो भी रिजल्ट रहेगा, जिस भी डिपार्टमेंट में आप सेलेक्ट होगे, उसके बाद आपका पहला जो दिमाग में आना चाहिए वो है घर के पास में पोस्टिंग। प्रियोरिटी बेसिस पे मैं आपको काम बता रहा हूँ, एक आप लिख लो। दूसरा आपका काम होना चाहिए कि अगर आप किसी अदर एग्जाम्स की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो घर के पास अगर आप आ गए तो और अच्छी बात है, नहीं भी आए तो ऐसी जगह पे आप जाओ जहाँ से प्रिपरेशन करना आसान हो, दिल्ली या कोई दूसरा शहर जहाँ पे प्रिपरेशन करना आसान हो। जैसे दिल्ली के अलावा आपकी बहुत से ऐसे अलग अलग सिटीज होते हैं जहाँ पे अगर आप पोस्टिंग मिल गई तो वहाँ पे ढूंढो कि किस जगह पे मैं और अच्छी प्रिपरेशन अपनी कर सकता हूँ और अच्छे एग्जाम्स मैं क्रैक कर सकता हूँ, ठीक है। दूसरा आपके पास ये पॉइंट होना चाहिए और तीसरा आपके दिमाग में ये चीज़ होनी चाहिए कि जिस भी डिपार्टमेंट में आप जा रहे हो उस डिपार्टमेंट में किस तरीके से वर्क प्रोफाइल है, क्योंकि वर्क प्रोफाइल जो आपका होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है। क्योंकि आप जिस भी पोस्ट पर जा रहे हो और आपको पता चले आपकी ग्रेड पे से ऊपर का काम अगर आपको कराया जा रहा है, जैसे अक्सर मैंने देखा है कि जो भी आपका C B I C, CAG है और जितने भी मिनिस्ट्रीज होते हैं वहाँ पे इतना वर्कलोड स्टेनो के लिए नहीं रहता है। बट अगर आप देखोगे सी बी डी टी हो गया, सी बी आई हो गया, एन सी बी हो गया, यहाँ पे क्या होता है कि आपको अपनी ग्रेड पे से भी ऊपर का काम करना पड़ता है। पता चले कि आपसे ऊपर वाला जो है वो उतना काम में स्किल उसकी नहीं है तो हो सकता है कि आपको उसका भी काम करना पड़ सकता है। मतलब आप एज ए स्टेनो अपॉइंट हो रहे हो, फिर काम आपको वहाँ पर भी करना पड़ रहा है। तो ये चीज़ जो आपको अपने दिमाग में है ये आपको बना के रखनी है कि ऐसे डिपार्टमेंट में जाएं कि वहाँ पे आपका जो वर्क है, जो आपका स्टेनो का वर्क है वही सिर्फ करना पड़े, ज़्यादा आपको काम एक्स्ट्रा आपको ना करना पड़े, क्योंकि ज़्यादा काम में आप अपनी पढ़ाई कंटिन्यू नहीं रख पाओगे। तो ये जो तीन चीज़ें हैं ये आप दिमाग में अच्छे से आप रख लेना, क्योंकि अभी जिस हिसाब से एलोकेशन होगा इसके बाद नेक्स्ट आपका क्या प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए वो आपको इन तीन चीज़ों पे ही डिसाइड करके आपको अपना लेना है। बात समझ में आ गई। तेईस वाले हैं वो भी ध्यान रखें, प्रिपरेशन कर रहे हैं।